नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और इस वीडियो में हम बात करेंगे chit fund amendment bill दो हज़ार उन्नीस के बारे में। मैं आपको समझाऊंगा कि chit fund क्या होता है, कैसे काम करते हैं chit fund और क्यों इसमें अमेंडमेंट्स लाए जा रहे हैं, क्या रीजंस है अमेंडमेंट्स लाने के पीछे। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मेरी इंस्टाग्राम और फेसबुक आईडीज़ है जहां पर आपको मेरे सभी वीडियोस की अपडेट्स मिल जाएंगी। और अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से उसे सबसे पहले डाउनलोड कर सकते हैं। आप में से जो यूपीएससी के सीरियस एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए एक अपडेट है। एक दिसंबर दो हज़ार उन्नीस से मैं एक स्पेशल एमसीक्यू सीरीज लेकर आ रहा हूं जिसमें current affairs based daily M C Qs मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। साथ ही साथ स्टैटिक पोर्शंस के जो क्वेश्चंस हैं वो भी डिस्कस होंगे। तो डेली एमसीक्यूज सॉल्व करके मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको पेपर में एमसीक्यूज को अटेम्प्ट करना है, अपनी नॉलेज को एग्जाम में कैसे यूज करना है। तो अगर आप में से जो भी दो हज़ार बीस के लिए सीरियस हैं वो इस एमसीक्यू सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन बटन इस वीडियो के नीचे आपको मिल जाएगा और ये five ninety nine rupees per month में आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। ये छः महीने तक सीरीज चलेगी, इकतीस मई दो हज़ार बीस तक। Lok Sabha ने chit fund amendment bill दो हज़ार उन्नीस को मंजूरी दे दी है, पास हो गया है और अब ये rajya sabha में भी एक दो दिन के अंदर अंदर पास हो जाएगा। तो इसका लक्ष्य क्या था? ये अमेंडमेंट बिल लाया गया है chit funds act nineteen eighty two में कुछ बदलाव करने के लिए। बदलाव क्यों किए जा रहे हैं? जो chit funds ऑलरेडी चल रहे हैं उनमें इन्वेस्टर्स का पैसा थोड़ा सा सेफ रखने के लिए, इंटरेस्ट इन्वेस्टर्स के इंटरेस्ट को बचाने के लिए और जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस हैं उनके इंटरेस्ट को बचाने के लिए। पिछले पाँच छः सालों में कई chit fund chit fund या chit fund से मिलते जुलते इकोनॉमिक स्कैम्स हमें देखने को मिले हैं। तो ऐसी घटनाएं भविष्य में ना हो, इसीलिए ये बिल लाया गया है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं chit fund होता क्या है। I am sure आप में से ज्यादातर लोग नहीं जानते हैं chit fund क्या होता है। जिन्हें पता है बहुत ही अच्छा है, वो सीधा दो मिनट वीडियो आगे स्किप कर लो। तो chit fund एक सेविंग और क्रेडिट स्कीम होती है, दोनों तरह की स्कीम है ये, सेविंग और क्रेडिट स्कीम, जहां पर कुछ स्पेसिफिक नंबर ऑफ सब्सक्राइबर्स एक स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ मनी इकट्ठा करते हैं एक साथ, बीस महीने, तीस महीने या फिर जो भी नंबर ऑफ मंथ्स उन्होंने तय किया है, और उनमें से किसी एक सब्सक्राइबर को हर महीने वो जमा करी हुई राशि एक साथ दे दी जाती है। उसमें एक ऑक्शन या टेंडर का प्रोसेस भी होता है जो डिपेंड करता है अलग अलग chit funds पर। पर कुल मिलाकर यही है कि दस लोग इकट्ठा करते हैं एक पैसा एक साथ, एक फिक्स अमाउंट एक फिक्स समय के लिए, और उन दस में से किसी एक को ये पैसा मिल जाएगा। आपको ऐसे समझ में नहीं आया तो मैं एक एग्जाम्पल के साथ आपको समझाता हूं, it will make things more clear to you. Let's say मैं और मेरे बीस दोस्त, ठीक है, हम बीस लोग हैं, हम बीस लोग मिलकर ये तय करते हैं कि हम हर महीने बीस हजार रुपए इकट्ठा करेंगे सेविंग्स के तौर पर और एक पॉट बनाएंगे, यानी एक जगह उसे जमा कर देंगे। तो हम बीस दोस्तों ने जब बीस हजार रुपए डाले तो ये महीने के कितने हो गए? चार लाख रुपए।
ठीक है। तो ये जो चार लाख रुपए हैं ये हर महीने इकट्ठे होंगे। अब ये अमाउंट कुछ भी हो सकता है, ठीक है। बीस मैंने आपको एग्जाम्पल देने के लिए बताया है, और बीस मेंबर से ज़्यादा भी हो सकते हैं, कम भी हो सकते हैं, और ये अमाउंट भी वेरी कर सकता है। तो जो छोटे chit funds हैं उनमें जनरली हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार है। बड़े chit funds में एक एक लाख रुपए तक का मंथली कॉन्ट्रीब्यूशन होता है। बीस लोगों ने मिलकर बीस हज़ार रुपए डाले हैं और ये तय किया है कि ये चलेगा बीस महीनों तक, ट्वेंटी मंथ्स तक। तो हर महीने जो ये चार लाख रुपए इकट्ठे होंगे ये इन बीस लोगों में से किसी एक को मिल जाएंगे, जिसे भी जरूरत होगी, जिसे फाइनेंशियल इमरजेंसी है, किसी के घर में शादी है, बच्चे की शादी है, या कोई मेडिकल इमरजेंसी आ गई, हॉस्पिटल में जरूरत है, घर नया बनाना है, रेनोवेट करना है, इस तरह की कोई भी इमरजेंसी आती है तो इन आपस में बीस लोगों में से तय करके, चूज करके जिसकी भी इमरजेंसी ज्यादा है उसे ये बीस ये चार लाख रुपए एक साथ दे दिए जाएंगे। लेकिन अब इसमें क्या है कि देखो बीस लोग हैं तो कम है, लेकिन अगर सौ, डेढ़ सौ, दो सौ हैं तो फिर आप कैसे तय करोगे किसे पैसा जाएगा? तो फिर उसमें होती है बिडिंग। बिडिंग का मतलब है बोली लगती है। बोली कैसे लगेगी? बोली ऐसे लगेगी कि इन बीस लोगों में से एक आदमी बोलेगा कि मुझे चार लाख मत दो, मुझे तीन लाख अस्सी हजार दे दो। दूसरा कोई बोलेगा कि मुझे तीन लाख साठ हजार दे दो, कोई बोलेगा मुझे साढ़े तीन लाख दे दो। तो इन तीन लोगों में से सबसे लेट से लोएस्ट बिड आई है साढ़े तीन लाख रुपए की, तो ये व्यक्ति बिड जीत जाएगा और ये साढ़े तीन लाख रुपए उस आदमी को चले जाएंगे। पीछे बचे कितने? पचास हजार, और वो पचास हजार जो है वो बाकी के सभी बीस मेंबर्स में डिवाइड हो जाएंगे। तो फिफ्टी थाउजेंड जो है वो एक तरह से डिविडेंड बढ़ जाएगा, फिफ्टी बाई ट्वेंटी, तो ये ढाई हजार रुपए जो है सीधे सीधे मतलब इस महीने ढाई हजार रुपए सभी लोगों को मिल जाएंगे। तो आपने डाले बीस हजार पहले महीने में और अगले महीने ढाई हजार रुपए तो माइनस हो गए, यानी अब आपको अगले महीने सभी को देना है सत्रह हजार पांच सौ रुपए। और इसी तरह से वेरी करेगा, कभी हो सकता है बिड साढ़े तीन लाख की हो, कभी तीन लाख साठ हजार, कभी तीन लाख अस्सी हजार, इस तरह से अमाउंट वेरी करता रहता है। तो कुल मिलाकर बीस महीने बाद जब ये chit fund खत्म होगा तो इन सभी बीस लोगों को कभी ना कभी एक बड़ा अमाउंट ट्रांसफर हो चुका है, और जिसने पहले महीने दूसरे महीने बिड कर दी तो वो आगे बिड नहीं कर सकता, यानी बीस महीनों में आपको केवल एक ही बार पैसे मिल सकते हैं, चार लाख या साढ़े तीन लाख। आप बार सेकंड टाइम अप्लाई नहीं कर सकते, बार बार नहीं कर सकते। तो इस तरह से हर मेंबर को एक ना एक बार वो पूरा अमाउंट मिल जाएगा, और इस पूरे अमाउंट को क्या कहते हैं? पॉट कहते हैं, ठीक है। तो ये जो पॉट है ये चार लाख रुपए का पॉट है और ये चार लाख रुपए सबको मिलेंगे और इसमें से डिविडेंड भी मिलेगा डिपेंडिंग ऑन कॉम्पिटिटिव बिडिंग। और इनमें एक आदमी है वो कहलाएगा फोरमैन। अब फोरमैन कोई एक आदमी हो सकता है इन बीस में से जो ये जिम्मेदारी लेता है कि उन बीस लोगों से हर महीने बीस हजार रुपए कलेक्ट करने हैं, उसे इकट्ठा करना है, लॉटरी निकालनी है, ठीक है। chit क्यों कहते हैं? क्योंकि देखो बीस लोगों के नाम पर्ची पर लिखकर चिट्स बनाकर डाल दिए जाते हैं एक बॉक्स में और उनमें से chit निकाली जाती है, एक तरह का लकी ड्रॉ निकलता है, इसीलिए इसे chit fund कहा जाता है। तो ये सब काम फोरमैन के होंगे। तो फोरमैन एक तरह से ऑर्गेनाइजर हो गया, तो वो कोई एक व्यक्ति भी हो सकता है और बड़े लेवल पर होता है तब कंपनीज ये काम करती हैं। तो ये जो फोरमैन है इनका फाइव परसेंट कट होता है इसमें, तो फाइव परसेंट इनकी फीस मानी जाती है जो सरकार द्वारा सैंक्शनड है, तो ये फाइव परसेंट या उससे कम भी हो सकती है, ठीक है, maximum it can be five percent. तो ये जो चार लाख का अमाउंट है इसमें पांच परसेंट यानी कितना हुआ, ये हो गया बीस हजार रुपए। बीस हजार रुपए हर महीने फोरमैन का खर्चा होगा। अब फोरमैन का आप सोचेंगे कि ये तो प्रॉफिट हो रहा है, लेकिन उसमें देखो रिस्क भी है। अगर कोई व्यक्ति बीस हजार नहीं देता इन बीस में से, तो वो फोरमैन की जिम्मेदारी है, फोरमैन को उस पैसे में से या अपनी जेब से बीस हजार देने पड़ेंगे। तो वो रिस्क भी फोरमैन का होता है, दूसरे सदस्यों का नहीं है। तो जो मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किया वो सब यहाँ पर लिखा हुआ है। अब chit fund का इतिहास भी जान लो। chit fund कोई नई प्रैक्टिस नहीं है, ये सदियों से चला आ रहा है। इनफैक्ट सदर्न इंडिया में, खास करके केरल में, ये प्रैक्टिस सेंचुरीज ओल्ड है। पहले जब प्रिंसली स्टेट्स हुआ करते थे उस समय लगभग हर बड़ा टेम्पल या हर बड़ा चर्च एक तरह का chit fund चलाता था अपने गांव में, अपने कस्बे में, टाउन में, जिससे लोगों को एक आर्थिक मदद मिलती थी। तो हर एरिया में इस तरह के chit fund चलते थे। इनफैक्ट ब्रिटिश हिस्टोरियंस हैं, उन्होंने भी chit fund स्कीम्स के बारे में लिखा है नाइनटीन सेंचुरी में। और जब बैंक्स खुलने शुरू हुए बीसवीं सदी की शुरुआत में, तो बैंक्स भी chit fund चलाते थे। इनफैक्ट उन्नीस सौ तीस के दशक में केरल में लगभग एक सौ छियासठ बैंक्स हैं जो chit fund स्कीम्स चला रहे थे। आज़ादी के बाद भी भारत में कई नेशनल बैंक्स हैं जो chit fund चलाया करते थे। इनफैक्ट तीस साल पहले तक कई बैंक्स चलाते थे। अब ज़्यादातर बैंक्स जो हैं उन्होंने अपने chit fund ऑपरेशंस बंद कर दिए हैं, लेकिन अभी भी कुछ कुछ चला रहे हैं। भारत में केरल जो है वो इकलौता राज्य है जिसमें एक सरकारी chit fund भी चलता है, उसका नाम है Kerala state financial enterprises K S F E। और ये बहुत ही बड़ा एक chit fund है, इसके अंदर हजारों लाखों लोग केरल के जुड़े हुए हैं और क्योंकि ये सरकार चलाती है तो इस पर ट्रस्ट भी बहुत ज़्यादा है। इसकी स्थापना नाइनटीन सिक्सटी नाइन में हुई थी। अच्छा, फोरमैन के बारे में मैं आपको बता ही चुका हूँ, उसका five up to five percent एक मार्जिन रहता है। भारत में अनऑर्गेनाइज्ड chit funds तो हजारों की संख्या में है, कोई काउंटिंग ही नहीं है उनकी, क्योंकि कई बार आप देखिए दिवाली होली पे भी लोग आपस में फैमिली घर परिवार में भी chit fund चलाते हैं कि अगर परिवार के दस सदस्य एक साथ बैठे हैं एक्सटेंडेड फैमिली के, तो वो भी तय कर लेते हैं कि हम दस दस हज़ार रुपये डालते हैं और जिसको ज़रूरत होती है उसे एक लाख रुपये दे देते हैं। तो ऐसा एक ट्रेडिशन रहा है भारत में, कई जगह आपको ये देखने को मिलेगा। लेकिन अगर रेगुलेटेड chit fund की बात करें तो अप्रॉक्सीमेटली टेन थाउजेंड ऐसे chit funds हैं जो सरकार के पास रजिस्टर्ड हैं। उनमें से देखिए एक का मैं आपको एक दिखा रहा हूँ, एक फ्लायर है जो दिवाली पे या होली पे या न्यू ईयर पे ये बांटा जाता है। तो ये मैंने जे एन chit funds है, मुझे नहीं पता ये कहाँ की कंपनी है एग्जैक्टली, बट आप इनका प्लान देख सकते हैं। देखिए पच्चीस महीने एक लाख, chit वैल्यू पच्चीस लाख, यानी पच्चीस लाख का पॉट खुलेगा। चालीस महीने एवरेज देखिए कोई भी chit funds है वो चालीस महीने चलते हैं। एक ट्रेंड है जनरली कि अप टू फोर्टी मंथ्स के chit funds चलते हैं। एक chit fund कंपनी कई सारे चिट्स चला सकती है, या फिर एक एक ही व्यक्ति भी कई सारे chit funds चला सकता है, एक इंडिविजुअल भी चला सकता है, कंपनी भी चला सकती है, पांच दस लोग मिलकर एक ऑर्गेनाइजेशन बनाकर भी चला सकते हैं। लेकिन पिछले छह सालों से ऐसा हुआ है कि इन chit funds का नाम मार्केट में काफी खराब हो गया है। इनका public relations has taken a big hit, क्योंकि वेस्ट बंगाल में Saradha group, Rose Valley group, Sahara group, इस तरह के कई बड़े बड़े ग्रुप्स हैं जिन्होंने ऐसा कहा जा रहा है कि एलिजेडली chit fund स्कैम किया। अभी मैं आपको बताता हूं ये एक्चुअली chit fund स्कैम थे नहीं, लोगों ने ये समझा कि ये chit fund है और इसलिए इनमें इन्वेस्ट कर दिया, जबकि टेक्निकली ये एक अलग ही तरह की स्कीम चला रहे थे जो chit fund नहीं थी। पर कुल मिला के इन ग्रुप्स ने इन्वेस्टर्स का पैसा डुबोया। ये एक एक इन्वेस्टर से पैसे लेते थे और दूसरों को पे करते थे, यानी कि नए इन्वेस्टर से पैसा लाते जाओ, पुरानों को पे करते जाओ। तो इस तरह के एबनॉर्मली हाई रिटर्न्स थे। बीच में उन्होंने जो एजेंट्स रखे थे उन्हें ट्वेंटी फोर्टी परसेंट कट देते थे। इसके कारण गांव के कई लोग जो इकोनॉमिक स्कीम्स को नहीं समझ समझते हैं, फाइनेंसेस की जानकारी नहीं रखते हैं, वो इसकी चपेट में आ गए और उन्होंने अपने पूरे जीवन की सेविंग्स तक इसमें लगा दी। और वेस्ट बंगाल के केस में क्या था कि कई पॉलिटिशियंस के भी लिंक थे इन chit fund कंपनियों से, खास करके शारदा ग्रुप से। अच्छा, वैसे chit fund को रेगुलेट कौन करता है भारत में? तो देखो, भारत में आर बी आई या सेबी दोनों ही chit funds को रेगुलेट नहीं करते हैं। आर बी आई बैंक्स का रेगुलेटर है, एन बी एफ सी का रेगुलेटर है, लेकिन chit fund को रेगुलेट नहीं करता है। हाँ, राज्य सरकारों को आर बी आई सजेशंस जरूर देता है कि chit fund के लिए कोई कानून ला रहे हो, कोई नया लॉ ला रहे हो, तो आप उसमें आर बी आई से मदद ले सकते हैं, लेकिन आर बी आई डायरेक्टली उन्हें रेगुलेट नहीं करता। और सेबी जो एक्ट था नाइनटीन नाइंटी टू का, उसमें तो स्पेसिफिकली लिखा हुआ है कि chit funds सेबी के दायरे से बाहर हैं, सेबी chit funds को इन्वेस्टिगेट नहीं कर सकता। इसीलिए जब शारदा घोटाला आया था तो लोगों ने कहा सेबी क्यों इन्वेस्टिगेट कर रही है, ये तो chit funds हैं जो सेबी की जो पावर है उससे बाहर हैं। लेकिन नहीं, सेबी ने प्रूव किया कि वो chit fund स्कैम्स नहीं थे। टेक्निकली शारदा ग्रुप एक तरह से नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी का ऑपरेशन चला रहा था। तो भारत में chit fund को रेगुलेट करता है chit fund act nineteen eighty two. इस कानून के तहत राज्य सरकारों को कानून बनाना होता है, केंद्र सरकार नहीं बनाती है, राज्य सरकारें अपने अपने राज्य में chit fund के अलग अलग कानून बनाती है। अब ये एक बहुत बड़ा लूप होल है, क्योंकि जिन राज्यों में chit funds पॉपुलर है वहां पे तो राज्य सरकारें बना लेती है, जैसे सारे सदर्न स्टेट्स में chit fund कानून बने हुए हैं, आंध्र प्रदेश हो, केरल, तमिलनाडु, सभी में। लेकिन उत्तर भारत में या नॉर्थ ईस्ट इंडिया में ज्यादातर राज्यों में अभी भी chit fund कानून नहीं है, क्योंकि वहां पर chit fund स्कीम्स इतनी पॉपुलर नहीं है। तो इसके कारण एक अनरेगुलेटेड एनवायरनमेंट है जहां पर chit fund कंपनीज जो हैं या उनसे मिलती जुलती कंपनीज हैं, chit fund की पॉपुलैरिटी का फायदा उठाकर लोगों को बेवकूफ बना सकती हैं। अच्छा, बयासी का जो कानून है उसने साफ तौर पर कहा कि कोई भी chit fund बिना सरकार की अनुमति के नहीं चल सकता, और उसी के बाद रेगुलेशन आया, ten thousand registered chit funds Bharat में हैं अभी के लिए। अब जो ये लेटेस्ट अमेंडमेंट आया है दो हज़ार उन्नीस का, ये क्या क्या बदलाव कर रहा है? तो नाइनटीन एटी टू का जो एक्ट है उसके प्रावधानों में क्या चेंज करा जा रहा है अब मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहला कुछ नाम है जिनका बदलाव किया गया है। तो पहले chit, chit fund या कुरी कहते थे इसे, तो इसमें अब दो तीन नाम और ऐड किए गए हैं। ये सभी भी एक तरह से chit fund है। तो इस इस बिल ने फ्रेटर्निटी फंड, रोटेटिंग सेविंग्स और क्रेडिट इंस्टीट्यूशन ये नाम ऐड किए हैं इस एक्ट में। यानी कि अब ये इस तरह की स्कीम अगर किसी नाम से चलती है तो वो भी chit fund के रेगुलेशन के अंडर में आएगी। देखो, ये एक लूप होल निकाल लिया था कई सारी कंपनीज ने। कई कंपनीज जो chit fund के रेगुलेशन से बाहर रहना चाहती थी वो कहती थी कि हम रोटेटिंग सेविंग्स प्लान चला रहे हैं, हम कोई chit fund नहीं चला रहे हैं, और इस तरह से वो chit fund के दायरे से बाहर जाती थी, जबकि एडवर्टाइजमेंट उसका ऐसा होता था कि जैसे वो chit fund हो। फिर कुछ टर्म्स को चेंज किया गया है, जैसे chit अमाउंट, उसका नाम अब कर दिया गया है gross chit amount as the sum of subscriptions payable by all the subscribers of a chit. ये उसकी डेफिनेशन है जो कानून में दी भी गई है। फिर डिविडेंड जो मैंने आपको बताया, जैसे पचास हजार रुपए जो बच गया, जो बीस लोगों में बांटा जाएगा, वो अब कहलाएगा शेयर ऑफ डिस्काउंट। वो एक डिस्काउंट हो गया ना, तो इसलिए उसको शेयर ऑफ डिस्काउंट कहेंगे। तीसरा है प्राइस अमाउंट, इसका नाम अब होगा net chit amount. तो ये कुछ टर्म्स को चेंज किया गया है। इनके पीछे भी देखो छोटे छोटे कारण है। एक बात बताता हूँ, जैसे प्राइस अमाउंट है ना, प्राइस अमाउंट तो कुछ भी हो सकता है। मैं अगर फोरमैन हूं तो मैं चार लाख की जगह तीन लाख का ही प्राइस अमाउंट दूं, और मैं एक लाख रुपए या पचास हज़ार रुपए कहीं और अपने पर्सनल यूज में डाल दूं, इस तरह की चीज़ से बचने के लिए net chit amount एक टेक्निकल टर्म है। तो अब मुझे चार लाख रुपए देने ही होंगे, pot amount will be four lakh only, net chit amount उसका नाम है। फिर एक और रूल था कि जब भी chit निकाली जाती है, यानी जो लकी ड्रॉ निकलता है, उस समय कम से कम दो सब्सक्राइबर वहां पे फिजिकली प्रेजेंट होने जरूरी है। तो अब देखो उस वक्त बदल गया है, टेक्नोलॉजी के जरिए काम हो सकता है, तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अब ये किया जा सकता है, व्यक्ति को फिजिकली वहां पे प्रेजेंट होना जरूरी नहीं है। फिर जो chit fund रेगुलेटर कंपनीज थी उनका एक उनकी बहुत समय से डिमांड थी कि हमारा जो कमीशन है वो बढ़ाया जाए, क्योंकि हमारे खर्चे बढ़ रहे हैं, हमें लोगों को हायर करना होता है, ऑफिसेज चलाने होते हैं, रिस्क काफ़ी बढ़ गया है। तो इस एक्ट के तहत फोरमैन को अब पाँच की बजाय सात परसेंट तक कमीशन मिल सकता है, ठीक है, मैक्सिमम सेवन परसेंट है, कंपनी चाहे तो उससे कम भी रख सकती है। इसके पीछे रीजन क्या है, देखिए कई लोग पेमेंट देना बंद कर देते हैं। सोचिए कि जो मैंने स्कीम बताई थी आपको चार लाख वाली, उसमें किसी आदमी ने तीन महीने तक लगातार बीस बीस हज़ार रुपए दिए, यानी उसने सिक्सटी थाउजेंड पे कर दिया, और तीसरे महीने उसके नाम की लॉटरी खुल गई, उसे तीन लाख रुपए या साढ़े तीन लाख रुपए मिल गए। अब हो सकता है वो चौथे महीने से पैसे देना बंद कर दे। इसीलिए chit fund में ट्रस्ट होना बहुत जरूरी है। अगर वो व्यक्ति चौथे महीने से पैसे नहीं देता है तो वो जिम्मेदारी किसकी आ गई, फोरमैन की जिम्मेदारी है, उसका फाइनेंशियल रिस्क है। फिर हम बात करते हैं एग्रीगेट अमाउंट पे। तो सरकार ने रेगुलेट किया हुआ था कि एक लाख रुपए का chit होगा जो इंडिविजुअल चला रहे हैं उसमें, या फिर चार से कम लोग अगर मिलकर चला रहे हैं, और अगर कोई ऐसी फर्म है या फिर चार से ज़्यादा लोग मिलकर चला रहे हैं तो फिर वो छह लाख रुपए तक मैक्सिमम हो सकता है। तो इसकी लिमिट बढ़ा दी गई है, अब तीन लाख रुपए और अट्ठारह लाख रुपए कर दिए, जो कि समय के अनुसार सही है। टाइम टू टाइम इसे तो बढ़ाना ही पड़ेगा हर दस पंद्रह सालों में। अब हम बात करते हैं इस कानून के एप्लीकेशन के बारे में। तो देखिए उन्नीस सौ बयासी वाला जो कानून है उसमें यह प्रावधान था कि अब जो भी chit fund रजिस्टर होंगे वो उसके दायरे में आएंगे। अगर कोई chit fund उन्नीस सौ चालीस से चल रहा है या पचास से कंटिन्यूसली चला आ रहा है तो वो इसके कानूनों के तहत नहीं आता है, इस कानून के दायरे में नहीं आता है। और जो भी chit है जहां पर पैसा सौ रुपए से कम है, यानी कि वो जो अमाउंट देना होता है हर महीने, अगर वो सौ से कम है तो वो रेगुलेटेड नहीं था, तो उसको रजिस्ट्रेशन की आवश्यकता नहीं है, वो कैसे भी चला सकते हो। तो ये भी एक बहुत बड़ा लूप होल था, क्योंकि यही मेन वो रीज़न है जिससे बड़े बड़े स्कैम हुए थे। लोगों को ये बोला गया कि आपको तो सौ रुपये देने हैं, नब्बे रुपये देने हैं, तो सौ रुपये से कम का अगर अमाउंट है और उसमें अगर आप हज़ारों लोगों को या लाखों लोगों को जोड़ रहे हैं तो फिर ये अमाउंट काफ़ी बड़ा हो जाता है। और शारदा ग्रुप जैसी जो ग्रुप्स हैं उन्होंने इसी बात का फ़ायदा भी उठाया था। तो अब ये जो नया बिल है इसने सौ रुपये वाली लिमिट हटा दी है और राज्य सरकार पर ये जिम्मेदारी छोड़ दी है कि आप तय करिए कि बेस अमाउंट कितना है। सरकार चाहे तो दस रुपये अमाउंट सेट कर दे या राज्य सरकार चाहे तो बीस रुपये सेट कर दे, वो गवर्नमेंट के ऊपर है, स्टेट गवर्नमेंट पर। तो ये थे बदलाव। अब मैं आपसे फाइनली chit fund के फायदों के बारे में बात करता हूँ। देखो, आप अगर किसी भी एग्जाम में जा रहे हैं या किसी इंटरव्यू में जा रहे हैं और हो सकता है आपसे इस तरह का सवाल पूछ लिया जाए कि क्या chit fund का भारत की अर्थव्यवस्था में फायदा है, क्या गरीब व्यक्तियों के लिए या फिर जिनके पास बैंक नहीं है उनके लिए फायदा है, तो आपको मुद्दे के प्रोज और कॉन्स दोनों पता होने चाहिए। तो देखिए फायदे क्या हैं, इसमें कोई इंटरेस्ट रेट नहीं है। जो वो मुझे साढ़े तीन लाख रुपए का लोन मिला मेरे chit fund से, वो उस पर मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं चुकाना है, नो इंटरेस्ट, और मेरा काम हो जाएगा। मुझे कोई नया बिजनेस चलाना है या फिर मेरे मेरे लिए कोई फाइनेंशियल इमरजेंसी आ गई, जैसे मेरे घर में कोई एडमिट है हॉस्पिटल में, बड़ा खर्चा आ गया, तो इस तरह के जो इमरजेंसी वाले पैसे हैं वो मुझे मिल जाएंगे विदाउट इंटरेस्ट। बैंक ऐसे में इंटरेस्ट चार्ज करता है, बैंक्स के इंटरेस्ट काफ़ी हाई होते हैं और बैंक में पेपर वर्क बहुत ज़्यादा होता है, डॉक्यूमेंटेशन होता है, कोलैटरल देने पड़ते हैं, तो पर्सनल लोन्स भी इतनी आसानी से नहीं मिलते हैं। तो बैंक्स के पास कई रीजन्स हैं आपके लोन रिक्वेस्ट को रिजेक्ट करने की। हाँ, हाउस लोन, व्हीकल लोन ये सब तो आसानी से मिल जाएगा, लेकिन पर्सनल जिम्मेदारियों के लिए जो लोन है वो इतनी आसानी से नहीं मिलता। तो एक्सेस टू फंड इसका बहुत बड़ा प्रो है कि आप अगर बीस या पचास लोगों का chit fund चल रहा है तो उसमें आपको आसानी से फंड मिल जाएगा और इससे सेविंग का भी ऑप्शन है। अगर कोई व्यक्ति पाँच हज़ार रुपये महीने का सेव करना चाहता है तो chit fund is a good idea in rural areas जहां पर बैंक्स की फैसिलिटी नहीं है। फाइनली एक रेगुलर सेविंग्स की आदत बन जाती है। chit funds का एक बहुत बड़ा प्रो ये बताया जाता है कि जिस समय बैंक्स नहीं थे, जब कोई म्यूचुअल फंड्स नहीं होते थे, तब लोगों में सेविंग्स की आदत डलवाना एक बहुत बड़ा काम था और ये chit fund ने किया था, सेविंग्स की आदत डलवा दी लोगों को। लेकिन अब इसके नेगेटिव्स भी काफ़ी सारे हैं। नेगेटिव क्या है? हाई लेवल ऑफ ट्रस्ट चाहिए। देखो, सब कुछ उस ट्रस्ट पे टिका हुआ है। अगर मैंने जो आपको एग्जाम्पल बताया बीस लोगों वाला, उसमें से बीस में से अगर पांच लोग भी एक साल बाद पैसा देना बंद कर देते हैं या फिर दे नहीं सकते किसी कारण से, तो फिर पूरा chit fund खतरे में पड़ गया, वहां पे फोरमैन की जिम्मेदारी आ गई। अब तो ये जो मैकेनिज्म है ये उस समय अच्छा था जब आज से सदियों पहले बैंक्स नहीं हुआ करते थे, गांव में बैंक्स की पहुंच नहीं थी, या फिर मनी लेंडर से पैसा लेना बहुत महंगा हुआ करता था, तो उस समय के लिए एक बहुत अच्छा मैकेनिज्म था। लेकिन आज जब बैंक फैसिलिटी गांव-गांव तक पहुंच चुकी है और बैंक्स के टर्म्स भी काफ़ी कस्टमर फ्रेंडली हैं, अब आप पर्सनल लोन्स भी आपको मिल जाएंगे, मोर और लेस मिल ही जाते हैं, तो ऐसे समय में अब chit funds पर डिपेंडेंट रहना सही नहीं है। और फाइनली फाइनेंशियल लिटरेसी, ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है। लोग डिफरेंशिएट नहीं कर सकते हैं कि फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स जो होते हैं जैसे chit fund और अन्य तरह के प्रोडक्ट्स में क्या फ़र्क है। तो इसी फाइनेंशियल इलिटरेसी का फायदा उठाते हुए कई कंपनियां घोटाले कर गई, जैसे शारदा घोटाला आपने देखा, तो वो chit fund नहीं चला रहे थे लेकिन लोगों को लगा कि वो chit fund चला रहे हैं, तो लोगों ने पैसे दे दिए, आराम से दे दिए, लोगों को लगा हमारे पैसे सेव हो रहे हैं। तो इस तरह की फाइनेंशियल इलिटरेसी इस वक्त देश में मौजूद है। तो जब तक हमारा मार्केट मैच्योर नहीं होता, हमारी आबादी फाइनेंशियली लिटरेट नहीं होती, तब तक chit funds के साथ प्रॉब्लम रहेंगी। और यही रीज़न है फाइनेंशियल इलिटरेसी ही कि स्कैम्स होते हैं, कई तरह के घोटाले हुए हैं जो chit fund से एसोसिएटेड रहे हैं। अब चाहे वो टेक्निकली chit fund थे या नहीं थे, लेकिन फिर भी एक नेगेटिव पब्लिक में इमेज तो बन गई है chit funds की। तो दोस्तों जाते जाते आप लोगों से एक सवाल है, आपको मैंने सिक्के के दोनों पहलू बताए, तो क्या आप chit fund में पैसा डालना चाहोगे, हाँ या ना? रीजन के साथ मुझे कमेंट में बताइए। Thank you very much for watching this, have a great day.